नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका RAKSHAM TECH में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे best CCTV camera for classroom. Friends, कोई भी cctv camera दो तरह के जोन बनाता है, एक होता है एक्टिव जोन और एक होता है dead zone. Friends, active zone वो होता है जो एरिया आपके cctv camera कवर करता है, और डेड जोन वो होता है जहाँ पे भी आप cctv camera लगाते हो उसकी बॉटम साइड का वो एरिया जो कि cctv camera कवर नहीं कर पाता है। नॉर्मली जो cctv camera हम classroom में लगाते हैं वो लगभग 75% तक एक्टिव जोन बनाता है और 25 के अप्रोक्सीमेटली वो जो है डेड जोन बनाता है, जिससे कि हमारी पूरी जो क्लास है वो कवर नहीं हो पाती है एक सिंगल cctv camera से। ऐसी कंडीशन में फ्रेंड्स हमें जो है दो cctv camera की आवश्यकता पड़ती है ताकि पूरी की पूरी क्लास जो है 100% कवर हो पाए। फ्रेंड्स, या फिर दूसरा तरीका बचता है कि हमें वेरीफोकल cctv camera का इस्तेमाल अपने जो है classroom में करना चाहिए। बट इन दोनों ही कंडीशन में जो बजट होता है cctv कैमरे का वो बढ़ जाता है। बट फ्रेंड, मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा तरीका बताऊंगा, अगर आप उस तरीके से cctv camera लगाते हैं तो आप अपनी classroom को बहुत अच्छे से कवर कर पाएंगे, साथ में आपका बजट जो है वो भी नहीं बढ़ेगा। फ्रेंड्स, आज की डेट में 1 मेगापिक्सल या 1.3 मेगापिक्सल जो cctv camera है वो मार्केट में लगभग लगभग रिप्लेस हो चुके हैं। जो लास्ट जो cctv camera है क्वालिटी के हिसाब से वो 2 मेगापिक्सल एचडी camera ही है। फ्रेंड्स, classroom के हिसाब से 2 megapixel HD camera the best है, क्योंकि classroom का एरिया काफ़ी कम होता है। ऐसी कंडीशन में हमें वीडियो क्वालिटी की तरफ से तो बिल्कुल बेफिक्र हो जाना चाहिए। और यही जो camera है मोस्टली स्कूल या कॉलेज में आपको देखने को भी मिलेगा। बट जो मोस्टली लोग गलतियां करते हैं वो हमने यहाँ नहीं करनी है। फ्रेंड्स, नॉर्मली जो 2 मेगापिक्सल camera आपको मिलेगा या मार्केट में कोई भी cctv camera आप जनरली परचेज करते हैं वो 3.6 mm लेंस के साथ आता है, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हिसाब से द बेस्ट है। बट हर जगह वही camera लगाएं ये भी सही नहीं है। फ्रेंड्स, अगर हम अपने classroom में 3.6 mm लेंस की जगह 2.8 mm लेंस वाला cctv camera इंस्टॉल करते हैं तो उस कंडीशन में फ्रेंड्स हमारी जो कवरेज है वो 3.6 mm के मुकाबले डेफिनेटली ज़्यादा होगी। फ्रेंड्स, 3.6 mm जो cctv camera है वो अप्रोक्सीमेटली हमें 75% के आसपास एक्टिव जोन देता है। बट वहीं 2.8 mm का जो cctv camera होगा वो हमें अप्रोक्सीमेटली 90% के आसपास एक्टिव जोन देगा। इसलिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे यही सजेस्ट करूँगा कि आप अपने classroom के लिए 2 megapixel HD camera 2.8 mm lens के साथ इंस्टॉल करें। फ्रेंड्स, आपको यहाँ बहुत ही कम दामों पर बहुत ही बेस्ट आउटपुट जो है मिलेगी।
फ्रेंड्स, 2 megapixel HD camera 2.8 mm lens के साथ आपको classroom में वीडियो क्वालिटी के साथ साथ कवरेज में भी बहुत अच्छी आउटपुट देगा। फ्रेंड्स, एक बात और जानकर आपको बहुत खुशी होगी कि 2.8 mm लेंस या फिर 3.6 mm लेंस 2 मेगापिक्सल के प्राइस में या तो आपको अंतर मिलेगा ही नहीं, और अगर अंतर हुआ भी तो वो ना के बराबर ही होगा। इस वीडियो से रिलेटेड या फिर cctv camera से रिलेटेड कोई क्वेश्चन अगर आपके पास है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको उसका जवाब ज़रूर देंगे। वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंड्स इसे लाइक करना और हमारे चैनल RAKSHAM TECH को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.